नमस्कार दोस्तों, all Hindi idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके पास में jio phone next है और अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट करना चाहते हैं तो कैसे आप software update करेंगे, आज की video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। आप अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट कर लेंगे तो जो भी न्यू लेटेस्ट फीचर होगा वो आप अपने मोबाइल फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं। जो आपको हैंग की प्रॉब्लम आ रही है वो भी आपको नहीं आएगी, आपका मोबाइल फ़ोन स्मूथ चलेगा और जो आपका बैटरी फटाफट डिस्चार्ज हो जाता है तो वो प्रॉब्लम भी आपकी दूर हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि आ, मेरा new update अवेलेबल, मैं इस वक्त अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट कर सकता हूँ। तो आपको ये नोटिफिकेशन आ जाता तो डायरेक्ट यहाँ से आप इसको अपडेट कर सकते हैं, और अगर आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आया तो आपको मोबाइल की सेटिंग में जाकर इसको अपडेट करना होगा। तो आप ज़रूर से एक बार अपने पास में jio phone next है तो उसको अपडेट कर लीजिएगा, उससे बहुत सारा आपका मोबाइल फ़ोन की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी, अच्छा चलेगा और बैटरी भी कम डिस्चार्ज होगी। तो चलिए दोस्तों, कैसे अपडेट करना है इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में जाना है, उसके बाद में आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम का, तो इसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिए। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मिलेगा Jio phone next system update to Android 12, जैसे थर्टीन या फिर जो भी नेक्स्ट अपडेट आता है वो सब कुछ यहाँ पर शो करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि software update अवेलेबल, ठीक है। तो उसके बाद में यहाँ पर आपको डाउनलोड के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर 96 जो अपडेट एमबी बता रहा है तो इसको आपको डाउनलोड करना होगा और यहाँ पर परसेंटेज स्टार्ट हो जाएगा। इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद में आपको इंस्टॉल के बटन पर क्लिक कर लेना है। जैसे 100% कंप्लीट होता है तो चलिए तब तक मैं इस video को थोड़ा पॉज कर देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो 100% हो गया है और डाउनलोड अपडेट, यहाँ पर आपको इंस्टॉल अपडेट पे क्लिक कर देना है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो भी आपका बैटरी है वो आपका बैटरी ज़्यादा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि चार परसेंट दस परसेंट है और आप अपडेट करें हो तो आपका अपडेट नहीं होगा और प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप बैटरी चार्ज कर लीजिएगा, उसके बाद में इंस्टॉल अपडेट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बैटरी लो बता रहा है मेरा ऑलरेडी, यहाँ पर मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ, तेईस परसेंट है तो भी मेरा लो बता रहा। तो आपको बता दूं कि पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट आपको उससे ज़्यादा होना चाहिए तभी आपका होगा। तो मैं इसको बैटरी चार्ज करके फिर इसको अपडेट यानी इंस्टॉल करूँगा। तो इस प्रकार से आप अपने jio phone next को software update आप कर सकते हैं। I hope इस video में दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रही होगी।